राम राम भाई और बहनों, नमस्कार। भाइयों, आयुर्वेदिक जड़ी बूटी बूटियों के नुस्खे मैं आपको बताया करता हूँ और जो भी मेरे नुस्खे आजमाता है उसको हंड्रेड परसेंट लाभ मिलता है। ये नहीं है कि उसको एक दो दिन आजमा लिया और छोड़ दिया और कह दिया कि लाभ नहीं मिला। देखिए, ये जड़ी बूटियाँ हैं और इनको कम से कम पंद्रह दिन आजमाएंगे तो आपको हर प्रकार का लाभ मिलेगा। तो आजमाने के लिए भी कम से कम पंद्रह दिन आप करके देखिए, आपको लाभ मिलना शुरू हो जाएगा। तो सबसे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट किया करता हूं कि मेरा जो ये चैनल है रविगिरी बाबा का सच, इसको जो नए आए हैं मेरे चैनल पर वो सब्सक्राइब कर लें और पास में बेल आइकन दबा दें ताकि मेरे वीडियो हर घर तक पहुंच सके और आयुर्वेद को बढ़ावा मिल सके। तो मैं आज आपको बहुत ही गुणकारी नुस्खा बताने जा रहा हूं। इससे लाखों रुपए लोग लुटा बैठते हैं फिर भी उनको फ़ायदा नहीं होता, लेकिन मैं जो नुस्खा बता रहा हूं सौ परसेंट फायदा होगा। जिसके नील शुक्राणु हैं या शुक्राणुओं की कमी है या शुक्राणु इतने कमज़ोर है कि बनते हैं लेकिन वो मर जाते हैं, तो ऐसे लोगों के लिए मैं शुक्राणुओं की संख्या बढ़ाने के लिए मैं आज एक आपको बहुत ही कामयाब नुस्खा देने जा रहा हूं। और इतना कामयाब कि आपके नील शुक्राणु होंगे तो भी कुछ ही दिनों के अंदर आपके शुक्राणुओं की तादाद बढ़ जाएगी और आप पूर्ण पुरुष बन जाएंगे और आपको भगवान मनचाही औलाद देगा। तो आपको नुस्खा मैं बता रहा हूं, आप मेरे नुस्खे को यहाँ भी देख सकते हैं और कागज़ पर भी लिख सकते हैं। मैं आपको बताने जा रहा हूं। सबसे पहले आती है स्वर्ण मक्षिका भस्म, इसको सोना माखी भस्म भी बोलते हैं, स्वर्ण मक्षिका भस्म बोलते हैं। तो आपको ये लेना है। दूसरा, आपको जो चांदी का बरक, आपने देखा होगा कि बर्फी आदि के ऊपर जो सफ़ेद बरक लगाया जाता है वो चांदी का बरक बरक होता है। तो आपको चांदी का बरक लेना है, दूसरी चीज़। तीसरी चीज़ आपको लेना है बंग भस्म। बंग भस्म आपको जो आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर है उस पर मिल जाएगी। चौथी आपको गिलोय सत्तव, ये भी आपको मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगी, वो भी आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर पे, गिलोय सत्तव।
पांचवी चीज़ आपको लेना है शुद्ध बच्छनाभ। मैं नाम यहाँ लिख दूंगा, आपको समझ नहीं लगे। शुद्ध बच्छनाभ लेना है। और छठी चीज़ आपको लेना है कपूर, जो खाने वाला कपूर बोल देना या भीमसेनी कपूर बोल देना। ये सब आपको लेना है पंद्रह पंद्रह ग्राम की मात्रा में। और ये जो कपूर है ये आपको मात्र पाँच ग्राम लेना है। छठी चीज़ है मीठा कूट, ये भी आपको पंद्रह ग्राम लेना है। और सातवीं चीज़ इसमें जो है वो है, सातवीं क्या आठवीं चीज़ जो है वो है शुद्ध शिलाजीत। ये आठवीं चीज़ शिलाजीत, ये भी आपको शुद्ध लेनी है और पंद्रह ग्राम की मात्रा में लेनी है। इनको गरला के अच्छी तरह खरल में पीसना है। जब ये बिल्कुल बारीक हो जाए तो इसके बाद में इसमें यूं करके पानी नहीं डाल देना है या यूं करके नहीं डाल देना है, बूंदों से पानी डालते जाना है और खरल करते जाना है, बूंदों से पानी डालते जाना है और खरल करते जाना है। इसको इतना ही पानी डालना है कि जिस प्रकार खाना बनाने के लिए आटे की लोई के लिए आटा तैयार किया जाता है, उतना ही गाढ़ा जब ये पेस्ट बने तब इसको छोड़ देना है। फिर इसको क्या करना है, अगर पानी थोड़ा ज़्यादा हो तो घंटा दो घंटा के लिए इसको छोड़ दो, पानी उड़ जाएगा। तो फिर इसको क्या करना है कि गेहूं के दाने के आकार की गोलियां बना लेनी है। अब आपको इन गोलियों को छाया में सुखा लेना है और एक डिब्बे में डाल के या कोई शीशी में डाल के रख लेना है। इन गोलियों को एक या दो गोली सुबह, एक दो गोली शाम को ज़रूरत के अनुसार। अगर किसी के शुक्राणु कम है तो वो एक गोली भी ले सकता है और जिनके शुक्राणु निल है तो वो दो गोली एक टाइम में ले सकता है। दोनों टाइम में दो दो गोली आपको लेनी है। सुबह खाली पेट लेनी है और शाम को सोते वक्त लेना है, दूध के साथ लेना है, पानी के साथ नहीं, दूध के साथ लेना है। ये नुस्खा हार्ड ज़रूर है बनाने में और कामयाब इतना है कि हर आदमी इसमें लाभ प्राप्त करेगा। और अगर आप मेडिसिन बना नहीं सकते, आपके पास में इतना टाइम नहीं है, झंझट नहीं हो रहा है, तो मैं यहाँ नंबर दे रहा हूँ, इस नंबर पे आप संपर्क कर लें, आपको ये दवाई बना के दे देंगे। ये मेरे प्रतिनिधि है, आपको किसी प्रकार के डरने की ज़रूरत नहीं है। आपको दवाई बना के आपके घर तक भेज देंगे, या मैं नंबर दिए हैं, इन नंबरों को आप नोट कर लो, इन पे बात करो, इनसे बात करने पे आपको दवाई मिलेगी।
तो आपको क्या करना है कि इस नंबर पे कॉल करके और दवाई का ऑर्डर दे देना है। किसी प्रकार से कोई भी घबराहट नहीं करनी है, आपको दवाई घर पे पहुंच जाएगी। तो आप करके देखें या दवाई मंगवा लें। अगले वीडियो में जल्दी मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।